दोस्तों, पूरी दुनिया में इस समय एक इंपॉर्टेंट रिपोर्ट आई है जो कि इस समय चर्चा का विषय बनी हुई है और ये रिपोर्ट दरअसल पूरी दुनिया में जो nuclear हथियार हैं अलग अलग देशों के पास उससे जुड़ी हुई है। और ये रिपोर्ट हमें बताती है कि किस देश के पास कितने nuclear हथियार हैं और किस लेवल पर आपको nuclear जो ग्लोबल गवर्नेंस है वो आपको देखने को मिलती है। रिपोर्ट ये भी बताती है कि जो जियोपॉलिटिकल इवेंट्स हैं उनका क्या असर रहा है पूरे ओवरऑल दुनिया के nuclear हथियारों की जो गवर्नेंस है उससे जुड़ी हुई जो चीज़ें हैं उन पर क्या असर रहा है जो हाल ही में हमें ग्लोबल लेवल पर जियोपॉलिटिकल इवेंट्स देखने को मिलते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुमित और हम यहाँ पर let's crack UPSC CSE Unacademy में इस पूरी रिपोर्ट को स्टडी करेंगे। और ये रिपोर्ट आपको ये भी बताएगी कि भारत के पास इस समय यहाँ पर आपको Pakistan से ज्यादा nuclear हथियार देखने को मिलेंगे। अभी तक जनरली हमने देखा था कि Pakistan के पास भारत से कुछ nuclear हथियार ज्यादा हुआ करते थे, लेकिन अब भारत के पास Pakistan से ज्यादा nuclear हथियार आपको देखने को मिलते हैं। और अगर बात करें तो रिपोर्ट को डिस्कस करने से पहले यह भी पता होना चाहिए कि रिपोर्ट आखिर कौन जारी करता है। तो एक इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है यहां पर Stockholm International Peace Research Institute, SIPRI इसको शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं। और ये इंस्टीट्यूट जो है पूरी दुनिया में हथियारों से जुड़ी हुई अलग अलग कंट्रीज की जो शक्तियां हैं, मिलिट्री पावर्स, उनसे जुड़ी हुई रिपोर्ट्स को जारी करता है। अगर बात करें यहां पर तो इस समय यही इंस्टीट्यूट रिपोर्ट जारी करता है जिसका नाम है state of armaments, disarmament and international security. इस रिपोर्ट को ही हम यहां पर स्टडी करके देखेंगे कि पूरी दुनिया में nuclear weapons का क्या यहां पर जो सिनेरियो है उसको यहां पर देखेंगे। और ये इंस्टीट्यूट सिर्फ यही रिपोर्ट नहीं बनाता है बल्कि और भी तीन रिपोर्ट इस इंस्टीट्यूट के द्वारा जारी की जा चुकी हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं उनके नाम 2023-24 में total arms sales by the top 100 arms production companies, ठीक है। उसके अलावा international arms transfer and world military expenditure, ये तीन रिपोर्ट्स पहले जारी हो चुकी हैं और अब यहां पर चौथी रिपोर्ट आई है जो कि nuclear हथियारों से जुड़ी हुई है, ठीक है। चलिए यहां पर दोस्तों एक कमेंट बॉक्स में मुझे जवाब देंगे, बताएंगे कि स्टॉकहोम आपको कौन से देश के अंदर देखने को मिलता है और लोकेशंस पर आधारित यूपीएससी में क्वेश्चन आते रहते हैं, तो ऐसे में यहां पर बताएंगे कि भाई स्टॉकहोम कौन सी कंट्री में आपको देखने को मिलता है। अब अगर आगे बढ़े तो यहां पर इस ये जो टेबल है ये बहुत इंपॉर्टेंट डेटा को आपके सामने रखती है और बताती है कि क्या ट्रेंड पूरी दुनिया में आपको यहां पर nuclear हथियारों से जुड़ा हुआ देखने को मिलता है। अगर बात करें यहां पर तो कहता है टोटल पूरी दुनिया में 12,000 से ज्यादा आपको nuclear हथियार देखने को मिलते हैं। अब आपको तो लग सकता है दोस्तों 12,000 nuclear हथियार कौन सी बहुत बड़ी बात है, 12,000 तो बहुत नॉर्मल सा आंकड़ा है दोस्तों यहां पर, लेकिन आपको याद रखना होगा ये 12,000 बहुत बड़ा आंकड़ा है। क्यों? क्योंकि अगर आपको याद होगा तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब खत्म हुई थी तो उसके दौरान वहां पर जापान के अंदर अमेरिका ने हिरोशिमा और नागासाकी पर दो बॉम्ब गिराए थे और अब जो हमारे पास हथियार हैं ये हिरोशिमा और नागासाकी से गिर, पे गिराए हुए बॉम्ब से हजारों गुना ज्यादा ताकतवर है।
और आप सबको याद है कि जापान के अंदर जो एटम बॉम्ब गिरे थे वो कितने ज्यादा खतरनाक थे, उनसे क्या परिणाम मिले थे। और ऐसे में अब जो हथियार हैं वो उनसे हजारों गुना ज्यादा ताकतवर है, हजारों गुना ज्यादा ताकतवर। और ऐसे में ये जो बारह हजार हथियार हैं ये कोई छोटा मोटा आंकड़ा नहीं है, ये बहुत बड़ा आंकड़ा है। और धरती को लगभग खत्म करने के लिए, तबाह करने के लिए इतने हथियार बहुत हैं। और ऐसे में अगर बात करें यहां पर देखें सबसे ज्यादा हथियार आपको किसको देखने को मिलेंगे, किसके पास देखने को मिलते हैं, तो अगर देखें, वैसे अगर देखें इन ऑल टोटल nuclear हथियारों के मामले में सबसे ज्यादा आपको रशिया देखने को मिलेगा। रशिया के पास 5580 nuclear हथियार इन टोटल आपको देखने को मिलते हैं। लेकिन आप कहेंगे फिर अमेरिका ऊपर क्यों है? जाहिर सी बात है अमेरिका के पास 2024 में रशिया से कम हथियार है। लेकिन दोस्तों यहां पर एक ट्विस्ट ये है कि अमेरिका के जो हथियार हैं, अमेरिका ने अपने हथियार टोटल हथियारों में से रशिया से ज्यादा हथियारों को डिप्लॉय किया हुआ है। रशिया के पास टोटल हथियार ज्यादा है लेकिन उसने डिप्लॉय जो है अमेरिका से कम किया हुआ है। अगर आप अमेरिका को देखेंगे तो अमेरिका ने 1770 nuclear हथियारों को डिप्लॉय किया हुआ है, जबकि रशिया ने 1710 nuclear हथियारों को डिप्लॉय किया हुआ है। और ऐसे में अगर बात करें टोटल जो स्टॉकपाइल है यानी कि जमा करके कितने रखे हुए हैं, तो अगर बात करें यहां पर आप देखेंगे अमेरिका के पास जो हथियार हैं जिसको स्टोर किया हुआ है वो मात्रा में कम है, डिप्लॉयड ज्यादा है, जबकि रशिया के पास डिप्लॉयड कम है और जो स्टोर करके रखे हुए हैं वो ज्यादा है। लेकिन इन टोटल अगर देखें तो रशिया के पास ज्यादा हथियार है, लेकिन डिप्लॉयमेंट के मामले में देखें तो अमेरिका के ने ज्यादा हथियारों को डिप्लॉय पूरी दुनिया में किया हुआ है। दोस्तों प्रीलिम्स में इस तरह का क्वेश्चन आपसे बना सकता है, ठीक है, कि रशिया के पास सबसे ज्यादा हथियार है लेकिन सबसे ज्यादा डिप्लॉयमेंट nuclear हथियारों की अगर किसी ने की हुई है तो वो है अमेरिका। अब अगर बात करें यहां पर, उसके बाद तीसरे नंबर पर आपको देखने को मिलता है कि यहां पर अगर बात करें टोटल हथियारों में तो आपको यहां पर देखने को मिलेगा फ्रांस आपको टोटल हथियारों में यहां पर देखने को मिलेगा। आ, आ, अगर बात करें यहां पर, उसके बाद फ्रांस नहीं बल्कि आपको यहां पर चाइना जो है वो फिर तीसरे नंबर पर सबसे ज्यादा nuclear हथियार रखता हुआ देश आपको देखने को मिलता है। यानी कि अगर बात करें यूएस की और रशिया की तो उसके बाद आपको सबसे ज्यादा भारी मात्रा में nuclear हथियार चाइना के पास यहां पर देखने को मिलते हैं। कितने? टोटल 500 आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है, टोटल 500। लेकिन याद रखेंगे उसमें से अगर बात करें यहां पर डिप्लॉयड कितने हैं तो डिप्लॉयड सिर्फ 24 आपको देखने को मिलते हैं। इसलिए यह आपको देखने को मिलेगा फ्रांस और यूनाइटेड किंगडम से आपको नीचे देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया आपको यहां पर देखने को मिलता है छठे नंबर पर, जहां पर इंडिया के पास टोटल एक सौ बहत्तर हथियार आपके पास देखने को मिलते हैं। तो इंडिया आपको छठे नंबर का देश देखने को मिलता है जिसके पास सबसे ज्यादा nuclear हथियार है, यानी कि टोटल एक सौ बहत्तर। और उसके बाद फिर आपको Pakistan देखने को मिलता है एक सौ सत्तर पर। तो जाहिर सी बात है इंडिया के पास Pakistan से ज्यादा nuclear हथियार है, लेकिन दोस्तों यहां पर चाइना के पास भारत से लगभग तीन गुना हथियार है। भारत के पास एक सौ बहत्तर है और चाइना के पास लगभग पांच सौ nuclear हथियार हैं, जो कि यहां पर फिर से एक चिंता का विषय आपको देखने को मिलता है।
अब अगर बात करें यहां पर टोटल पूरी दुनिया में 12,000 में से कितने हथियार जो हैं डिप्लॉयड हैं, तो इन टोटल अगर डिप्लॉयड देखें तो 3,904 हथियार पूरी दुनिया में डिप्लॉयड हैं, वैसे 12,000 हथियार हैं। इसके अलावा अगर इंडिया की तरफ से देखें तो इंडिया की तरफ से जो आंकड़ा कहता है कि इंडिया की तरफ से और Pakistan की तरफ से आपको कोई भी हथियार डिप्लॉयड नहीं देखने को मिलता है, ठीक है, कोई भी हथियार यहां पर डिप्लॉयड नहीं है। हालांकि हमारे पास टोटल हथियार इतने आपको देखने को मिलते हैं, 172 है। इसके अलावा अगर रिपोर्ट्स की ओवरऑल फाइंडिंग की बात करें तो कहता है कि जो 3904 हथियार पूरी दुनिया में जो डिप्लॉयड है वो ज्यादातर आप देखेंगे कि किस प्रकार से कैसे कोई मिसाइल की तरफ से, कोई एयरक्राफ्ट्स की मदद से इनको डिप्लॉय किया गया है अलग अलग दुनिया के अंदर। अगर यहां पर बात करें 3904 में से 2100 के करीब ऐसे हथियार हैं, ठीक है, ऐसे हथियार हैं जिनको हाई ऑपरेशनल अलर्ट की कैटेगरी में रखा गया है, यानी कि आप कह सकते हैं कि ये अलर्ट और इनको कभी भी लॉन्च कर सकते हैं, इस प्रकार से आपको हथियार देखने को मिलेंगे। टोटल कितने? 2100। और आप समझ सकते हैं इस ऑपरेशनल अलर्ट की कैटेगरी के जो हथियार डिप्लॉयड हैं ये कौन से देशों के होंगे, ये यूएस और रशिया के आपको देखने को मिलते हैं। इसके अलावा बताया जा रहा है कि चाइना भी पहली बार इस कैटेगरी को ज्वाइन करता हुआ नजर आता है, यानी कि हाई अलर्ट जो ऑपरेशनल हथियार है वो आपको चाइना भी इस कैटेगरी में आता हुआ नजर आता है। इसके अलावा अगर बात करें तो चाइना ऐसी कंट्री है जिसने सबसे भारी मात्रा में अपने nuclear हथियारों को बढ़ाया है, ठीक है, फास्टर देन एनी कंट्री, कोई भी कंट्री से ज्यादा अगर किसी ने अपने nuclear हथियार बढ़ाए हैं तो वो आपको चाइना देखने को यहां पर मिलता है। इसके अलावा अगर बात करें यहां पर तो कहता है यूके के भी आप देख सकते हैं कि यूके के भी हथियार पहले से बड़े हैं और ऐसे में यहां पर 260 तक, ठीक है, यहां पर इन्होंने आंकड़ा बढ़ाने का ले लिया था 2021 के अंदर। तो यूनाइटेड किंगडम भी यूरोप के अंदर एक इंपॉर्टेंट nuclear पावर है। उसके अलावा आपको कौन देखने को मिलता है? उसके अलावा आपको फ्रांस एक इंपॉर्टेंट यूरोपियन पावर देखने को मिलता है जो कि आपको nuclear हथियार रखता हुआ नजर आता है। इसके अलावा अगर यहां पर बात करें तो कहता है कि फ्रांस भी अपने हथियारों पर काफी ज्यादा यहां पर जो है उसको बड़ा बढ़त दे रहा है। ऐसे में बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन और न्यू जो एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल्स हैं इन पर भी यहां पर फ्रांस का फोकस आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर बात करें तो कहता है नॉर्थ कोरिया की अगर बात करें जो कि सबसे ज्यादा चर्चा में रहता है, लगातार थ्रेट बना रहता है कि भाई नॉर्थ कोरिया कहीं अपना गलत तरीके से nuclear हथियारों का इस्तेमाल ना कर दे, अमेरिका को धमकी देता रहता है। तो ऐसे में अगर इसकी बात करें तो कहता है कि यहां पर जो कोरिया है, नॉर्थ कोरिया, ये लगभग 50 वॉरहेड्स यानी कि nuclear हथियार रखता है और ये इसको 90 तक के ले जाने की कैपेसिटी भी रखता है, यानी कि अभी उसके पास फिलहाल 50 है लेकिन 90 तक ये इसको लेकर जा सकता है, ठीक है। इसके अलावा अगर इसराइल की बात करें तो इसराइल खुद से ऑफिशियली ये एक्नॉलेज नहीं करता है, इसराइल जो है खुद से नहीं मानता है कि मेरे पास nuclear हथियार है, लेकिन सबको पता है कि इसराइल के पास भी nuclear हथियार है। तो ऐसे में यहां पर बताया गया, ये रिपोर्ट कहती है कि इसराइल जो है अपने nuclear हथियारों को मॉडर्नाइज करने पर भी फोकस यहां पर कर रहा है और प्लूटोनियम बेस्ड जो nuclear हथियार है उनका प्रोडक्शन और प्लूटोनियम का प्रोडक्शन बढ़ाने की यहां पर कोशिश कर रहा है, ठीक है। चलिए, तो ऐसे में अगर बात करें यहां पर एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट जो है वो ये कि पूरी दुनिया में जितने भी nuclear हथियार हैं, टोटल 12,000 है, उनमें से 90% आपको देखने को मिलेगा। कहता है कि भाई रशिया और यूएस के, रशिया और यूएस के पास आपको देखने को मिलते हैं। तो टोटल आपको जो 90 परसेंट हथियार देखने को मिलते हैं और रशिया और यूएस के पास आपको इन टोटल देखने को मिलते हैं, ये रिपोर्ट यहां पर कहती है, और लगभग इंडिया के पास एक सौ बहत्तर है। अब अगर इंडिया से जुड़ी हुई स्पेसिफिक फाइंडिंग्स की यहां पर बात करें, इंडिया से जुड़ी हुई और इंपॉर्टेंट जानकारी की बात करें, तो सबसे पहली बात तो दोस्तों ये है कि भाई इंडिया का मेजर जो फोकस है nuclear डेटरेंट क्रिएट करने की जहां तक बात है, भारत जो है nuclear हथियारों को मिनिमम क्रेडिबल जो डेटरेंट है उसके लिए इस्तेमाल करता है। यानी कि हम युद्ध जो है और कोई हमारे पर nuclear अटैक करे उसको रोकना चाहते हैं, इसलिए nuclear हथियार हम रखते हैं। ऐसे में हमारा जो फोकस है वो मेनली Pakistan रहता है कि भाई Pakistan से हम एक डेटरेंस यहां पर क्रिएट करके रखें, तो भारत का फोकस जो है वो Pakistan को तरफ रहता है जहां तक nuclear हथियारों की बात है। लेकिन यहां पर ये रिपोर्ट कहती है कि अब भारत के अंदर कुछ ऐसी मिसाइल्स भी बनाई जा रही हैं जो कि चाइना तक की रेंज को रखती हैं। तो ऐसे में यहाँ पर कब पूरे चाइना को कवर करने वाली मिसाइल्स भी भारत बना रहा है और उन पर फोकस है। जैसे कि अगर बात करें तो अग्नि फाइव आप जानते हैं बहुत लंबी उसकी दूरी है, तो ऐसे में यहाँ पर ऐसी मिसाइल्स के थ्रू भारत जो है चाइना को भी कवर कर सकता है, ये रिपोर्ट यहाँ पर कहती है। लॉन्ग रेंज वेपन्स भी भारत बना रहा है। इसके अलावा अगर बात करें तो कहता है कि भारत के जो nuclear हथियार हैं ये प्लूटोनियम बेस्ड है, और ये एक अच्छा प्रीलिम्स रिलेटेड आपको फैक्ट मिल गया। पेपर में आपसे पूछ सकता है कि भारत के जो nuclear हथियार हैं उनमें ज्यादातर कौन सा मटेरियल इस्तेमाल होता है, तो यहां पर अगर बात करें यूरेनियम नहीं बल्कि ज्यादातर प्लूटोनियम इस्तेमाल होता है, प्लूटोनियम बेस्ड है, मेनली प्लूटोनियम टेक्नोलॉजी, प्लूटोनियम का इस्तेमाल उसमें एज अ फिजाइल मटेरियल, यानी कि जो इंपॉर्टेंट मटेरियल इस्तेमाल होता है वो है प्लूटोनियम, ठीक है। और ये कहां पर बनाया जाता है? भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर पर ये जो प्लूटोनियम बनता है, इस पर आधारित भारत के हथियार आपको देखने को मिलते हैं। इसके अलावा यहां पर एक बात यह भी कही गई है कि भारत जो है, अभी तक यह देखा गया है कि भारत जो है अपने nuclear हथियारों को उनके लॉन्चर से अलग रखता है, यानी कि एक हो गया nuclear आर्सेनल, यानी कि जो nuclear आपका मटेरियल है, बॉम्ब है, हथियार है वो, एक हो गया लॉन्चर, यानी कि जो उस बॉम्ब को फेंक कर दूर तक लॉन्च करेगा, वो हो गया लॉन्चर। तो भारत अभी तक लॉन्चर और जो हथियार है उनको अलग अलग रखता आया है, वॉरहेड्स और लॉन्चर को अलग अलग रखता आया है। लेकिन अब यहां पर आगे चलकर यह देखने को मिल सकता है कि भारत अपने कुछ जो हथियार है वो लॉन्चर्स के अंदर ही रखे, लॉन्चर्स के साथ रखे, और वो भी पीस टाइम के अंदर। तो अभी तक पीस टाइम में भारत लॉन्चर और वॉरहेड्स को अलग अलग रखता था, लेकिन अब पीस टाइम के अंदर भारत हो सकता है कि यहां पर अपनी कुछ मिसाइल्स के थ्रू, ठीक है, और यहां पर कुछ यहां पर सी जो भारत का जो पेट्रोलिंग है उसके दौरान यहां पर भारत जो है ये अपने लॉन्चर्स के अंदर nuclear वॉरहेड्स को रख सकता है, ठीक है। चलिए, यानी कि ऑलमोस्ट डिप्लॉय करने वाली बात यहां पर आपको देखने को मिलती है। इसके अलावा अगर बात करें यहां पर तो ये रिपोर्ट ये भी कहती है कि पूरी दुनिया में जो ग्लोबल जियोपॉलिटिकल इवेंट्स हुए हैं उसकी वजह से यहां पर जो nuclear डिप्लोमेसी है उसको भी यहां पर थोड़ा नुकसान देखने को मिलता है, ठीक है। अगर बात करें तो कहता है फरवरी 2023 के अंदर रशिया ने एक न्यू स्टार्ट डॉक्ट्रिन नाम की जो ट्रिटी है उसको उससे विड्रॉ कर लिया था, और ये ट्रिटी जो है ये दरअसल यूएस और रशिया के बीच के अंदर एक ऐसी ट्रिटी है जो कि दोनों देशों के बीच में nuclear हथियार कितने होंगे, मिसाइल कितनी होंगी, उनको, उनके नंबर को मेंटेन करता है। यानी कि दोनों देश ये डिसाइड करते हैं मिनिमम इतने ही हथियार हम रखेंगे, ज्यादा हथियार हम नहीं बढ़ाएंगे। तो दोनों देशों के बीच में एक nuclear हथियारों के मामले एक तालमेल बनाने वाली ट्रीटी न्यू स्टार्ट डॉक्ट्रिन आपको जो ट्रीटी है ये देखने को मिलती है, न्यू स्टार्ट ट्रीटी। लेकिन अगर बात करें तो 2023 के अंदर रशिया ने इसको अपने आप को इसमें से विड्रॉ कर लिया था। हालांकि 2021 के अंदर ये ट्रीटी रिन्यू हुई थी, 2010 की ये ट्रीटी है, 2021 में इसको रिन्यू कर दिया गया था, लेकिन 2026 तक इसको चलना था, लेकिन 2023 के अंदर ही रशिया ने यहाँ से विड्रॉ कर लिया। कारण आप जानते हैं कि न्यू यूक्रेन रशिया वॉर जो चल रही है इसमें यूक्रेन की तरफ आपको वेस्टर्न कंट्रीज और यूएस आपको देखने को मिलते हैं। अब ऐसे में अगर बात करें यहां पर तो यूएस ने भी क्या करा, यूएस ने भी जो अपना डेटा था इस ट्रीटी से जुड़ा हुआ nuclear हथियारों का, उसको पब्लिश करना बंद बंद कर दिया। तो ऐसे में आप कह सकते हैं कि nuclear गवर्नेंस को यहां पर जो है नुकसान यहां पर हुआ है। उसके अलावा अगर बात करें फिर बाद में नवंबर में रशिया ने अपने आप को comprehensive nuclear test ban treaty से भी विड्रॉ कर लिया, यानी कि उसकी अगर बात करें तो रेटिफिकेशन वापस ले लिया। Comprehensive test ban nuclear treaty दोस्तों एक ऐसी ट्रीटी है जो कि 1996 के अंदर जिसको लेकर आया गया था यूएन के अंदर, और अभी तक ये पूरी तरह से फोर्स में नहीं आई है क्योंकि कुछ जो देश nuclear पावर है उन्होंने इस ट्रीटी को साइन नहीं किया है, जिसमें से एक आपको यूएस भी देखने को मिलेगा। रशिया भी nuclear पावर है, हालांकि उसके बाद रशिया ने इस ट्रीटी को बावजूद भी, रशिया nuclear पावर होने के बावजूद इस ट्रीटी को साइन करता है और रेटिफाई भी करता है, जबकि यूएस ऐसा नहीं करता है। और ये ट्रीटी क्या करती है, ये ट्रीटी nuclear हथियारों का जो आप टेस्ट करते हैं, एक्सप्लोजन करते हैं, उनको बैन करती है हर तरीके से। ना तो आप एटमॉस्फेयर में कर सकते हैं, ना ही आप आउटर स्पेस में टेस्ट कर सकते हैं nuclear हथियारों को, ना ही आप अंडर वाटर, ना ही अंडरग्राउंड और ना ही आप ऑन ग्राउंड। तो ये जो ट्रीटी है ये कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से nuclear हथियारों के एक्सप्लोजन को, उनके टेस्ट को बैन करती है। और ऐसे में रशिया इसको साइन कर चुका था, लेकिन यूएस ने इसको साइन नहीं किया था। तो इसी चीज को आधार बनाते हुए रशिया ने नवंबर 2023 के अंदर इस ट्रीटी से भी खुद का जो रेटिफिकेशन था उसको वापस ले लिया। हालांकि रशिया इसका सिग्नेटरी अभी भी है, लेकिन रेटिफिकेशन वापस लिया है, साइन किया है, लेकिन अपनी संसद का जो रेटिफिकेशन था, संसद का जो अप्रूवल था ट्रीटी को, वो वापस यहां पर ले लिया गया है। ऐसे में अगर बात करें यहां पर तो कहता है कि एक और इवेंट आपको देखने को मिलता है कि यहां पर कोशिश की जा रही थी 2023 के अंदर कि भाई जून 2023 के आसपास की जो ईरान है और यूएस है इनके बीच में थोड़ा सा यहां पर तालमेल बैठे, जो थोड़ी गर्मा गर्मी चल रही है, ये थोड़ा यहां पर मामला शांत हो, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं यूएस जो था वो ईरान की इस चीज को लेकर नाराज था कि ईरान जो है यूक्रेन रशिया वॉर के अंदर रशिया का साथ दे रहा है, और ऐसे में यूएस जो है हमेशा से ईरान के जो बढ़ते हुए nuclear प्रोग्राम है उसको लेकर चिंता में रहता है। तो ऐसे में यहां पर एक तालमेल बिठाने की कोशिश की जा रही थी, कुछ अग्रीमेंट या फिर आप कहते हैं म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग यहां पर डेवलप की जा रही थी ईरान और यूएस के बीच में, कब, जून 2023 के अंदर। और यहां पर कोशिश की जा रही थी कि ईरान का जो nuclear प्रोग्राम है उसके ऊपर कुछ लिमिट यहां पर लगाई जाए और एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग यहां पर बने।
लेकिन यहां पर जो है फिर आप देखते हैं कि हमास और इसराइल के अंदर वॉर छिड़ जाती है अक्टूबर 2023 के अंदर, और ये वॉर अभी भी चल रही है। और ऐसे में यहां पर इस वॉर के दौरान होता क्या है, जो ईरान है उसके प्रॉक्सी ग्रुप्स जो हैं वो, जैसे आपने देखा कि हौती रिबल्स जो है रेड सी के अंदर जहाज़ों पर अटैक करते हैं, और इसराइल से आने वाला जो भी जहाज़ है, यानी कि रशिया जो यूएस है, यूएस के अलाइज और खासतौर पर इसराइल जो है उसको काउंटर यहाँ पर करते हैं, उस पर अटैक करते हैं। तो ऐसे में यहाँ पर अगर बात करें तो कहता है कि इसराइल के ऊपर जो अटैक हुए, ईरान के जो प्रॉक्सी ग्रुप्स थे उनका समर्थन यहाँ पर था। तो ऐसे में यहाँ पर फिर से दोबारा टेंशन बढ़ती हुई नजर आती है, और जो यहाँ पर ये थोड़ा तालमेल बन रहा था 2023 के अंदर, फिर ये भी यहाँ पर जो है इसमें भी अड़चन आती हुई नजर आती है। और इसका एक मेन आपको जो अग्रीमेंट का जो मेन म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग थी वो ये कि अमेरिका और ईरान बैठकर ये तय करेंगे कि भाई कुछ मिनिमम यहाँ पर कंडीशंस लगाई जाएंगी ईरान के nuclear प्रोग्राम के ऊपर, ठीक है। तो फिर से यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो अग्रीमेंट है ये ठंडे बस्ते में चले जाता है। अब अगर यहाँ पर बात करें तो प्रीलिम से जुड़ी हुई इंपॉर्टेंट जानकारी क्या हो सकती है दोस्तों, हाई क्वालिटी इंपॉर्टेंट जानकारी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। हर वीडियो के अंदर मेरी कोशिश रहेगी कि जो बहुत ज्यादा एक क्वालिटी यहाँ पर प्रीलिम्स रिलेटेड फैक्ट्स हैं उनको हम यहाँ पर डिस्कस करें, हर बार कुछ नया आपको सीखने को यहाँ पर मिले। तो यहाँ पर आपसे पूछ सकता है कभी कि यूरेनियम और प्लूटोनियम बेस्ड जो nuclear हथियार हैं उनके अंदर क्या डिफरेंस होता है। और पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो हथियार होते हैं nuclear हथियार, उसके अंदर सिर्फ यूरेनियम का ही इस्तेमाल नहीं होता, उसके अंदर प्लूटोनियम का भी इस्तेमाल हो सकता है। तो प्लूटोनियम भी एज अ फ्यूल इस्तेमाल किया जा सकता है nuclear हथियारों में। और कौन सा, तो कहता है प्लूटोनियम 239 इस्तेमाल होता है nuclear हथियार बनाने में, जिसका इस्तेमाल भारत भी करता है। तो पेपर के अंदर आपको स्टेटमेंट दे देगा, स्टेटमेंट वन कि भारत जो है आ, कह देगा कि प्लूटोनियम जो है वो इस्तेमाल किया जा सकता है as a fissile material in nuclear weapons, पहली स्टेटमेंट। दूसरा कहेगा भारत जो है वो प्लूटोनियम का इस्तेमाल कर करता है अपने ज्यादातर nuclear हथियारों में एज अ फिसाइल मटेरियल। तो दोनों ही स्टेटमेंट एकदम करेक्ट, एकदम सही हो जाएगी, ठीक है। इसके अलावा यहां पर एक और चीज आपको देखने को मिलेगी, इसको आप पढ़ सकते हैं। कहता है कि यहां पर कुछ डिजाइन आपको देखने को मिलेगा, इंप्लोजन टाइप का जो डिजाइन है वो आपको मिलेगा प्लूटोनियम रिलेटेड बॉम्ब्स में, और गन टाइप डिजाइन आपको मिलेगा यूरेनियम रिलेटेड बॉम्ब्स के अंदर। अब अगर यहां पर बात करें तो एक बड़ा डिफरेंस आपको देखने को यह मिलता है दोस्तों, भारत जो है वो प्लूटोनियम बेस्ड हथियारों का इस्तेमाल करता है, जबकि जो आ, pakistan है वो यूरेनियम बेस्ड यूरेनियम बेस्ड हथियारों nuclear हथियारों का इस्तेमाल करता है। लेकिन अगर बात करें एफिशिएंसी की तो कहता है जो प्लूटोनियम बेस्ड यानी कि भारत जो इस्तेमाल करता है ये बॉम्ब का, इनकी एफिशिएंसी ज्यादा होती है, जबकि यूरेनियम बेस्ड बॉम्ब की एफिशिएंसी कम होती है। इसके अलावा जो यहां पर स्ट्रक्चर होता है तरीका होता है यहाँ पर एक्सप्लोजन करने का वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स होता है प्लूटोनियम बेस्ड हथियारों में जो कि भारत इस्तेमाल करता है। यूरेनियम वाले में थोड़ा जो तरीका है और यहाँ पर प्रोसेस है थोड़ा सिंपल होता है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर आप इनको देख सकते हैं। और अगर एक और बात करें यहाँ पर प्लूटोनियम लाते कहाँ से हैं, तो भाई प्लूटोनियम दरअसल जो आपको देखने को मिलेगा बिजली बनाने वाले nuclear रिएक्टर्स होते हैं, वहां से जो प्लूटोनियम जनरेट होता है उसका इस्तेमाल किया जाता है nuclear हथियार बनाने में। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर मुझे कमेंट बॉक्स में दोस्तों बताएंगे कौन सी जनरेशन के nuclear पावर प्लांट्स जो है वो प्लूटोनियम वहां पर जनरेट करते हैं, ठीक है। मुझे बताएंगे कौन सी जनरेशन के nuclear पावर प्लांट्स जनरेट करते हैं plutonium as a fissile material, ठीक है। चलिए ये आप देख सकते हैं दो डिजाइन, जो कि ये एक डिजाइन है गन टाइप डिजाइन जिसको कहते हैं, और ये गन टाइप डिजाइन Pakistan इस्तेमाल करता है और ये यूरेनियम वाले बॉम्ब के अंदर इस्तेमाल होता है। गन टाइप डिजाइन का मतलब है जैसे बंदूक चलती है और बंदूक झटका मारती है, उसी तरह से यहाँ पर एक मटेरियल होता है यूरेनियम 235, वो दूसरे यूरेनियम 235 पर बंदूक की तरह जाकर लगता है और रिएक्शन चालू हो जाती है। वहीं पर अगर बात करें प्लूटोनियम बेस्ड nuclear हथियारों में तो इम्प्लोजन डिजाइन होता है और ऐसे में यहाँ पर प्लूटोनियम वाला जो मटेरियल है वो बीच में रखा होता है, ठीक है, और चारों तरफ जो है उसकी तरफ यूरेनियम होता है और यूरेनियम इसको कंप्रेस कर देता है। और ऐसे में अगर बात करें तो मेन जो यहाँ पर मटेरियल है वो है क्या, प्लूटोनियम। अब यहां पर अगर बात करें तो हिरो, हिरोशिमा और नागासाकी पर जो बॉम्ब गिराए थे उनका नाम आपको पता होना चाहिए। भाई हिरोशिमा पर लिटिल बॉय गिराया था और नागासाकी पर फैट मैन को गिराया गया था। और ऐसे में अगर बात करें यूएस उस समय दोनों ही तरह के बॉम्ब्स का यूएस ने इस्तेमाल किया था। मुझे लगता है यूएस दोनों अलग अलग तरह के बॉम्ब्स का यहाँ पर इस्तेमाल करके शायद ये भी एक्सपेरिमेंट करना चाहता होगा कि भाई इनमें से किस प्रकार का इस एक्सप्लोजन कहाँ पर होता है, कहाँ पर ज़्यादा नुकसान होता है। तो एक तरह से यूएस का ये एक्सपेरिमेंट भी रहा होगा, तभी अलग अलग बॉम्ब यहाँ पर गिराए गए हैं, ठीक है। चलिए इसके अलावा दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट प्रीलिम्स से जुड़ा हुआ फैक्ट है, उसको यहाँ पर देख लेते हैं। जैसे कि हमने बात करी एक ट्रीटी का नाम है कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट बैंक ट्रीटी 1996, जिसको रशिया ने तो साइन करा, रेटिफाई भी करा, लेकिन यूएस ने नहीं करा। ऐसे ही यहां पर आपको देखने को मिलती है पार्शियल टेस्ट बैंक ट्रीटी। जैसे हमने बात करी कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट बैंक ट्रीटी होती है, वो क्या करती है, वो कहती है कि आप nuclear हथियारों का कहीं पर भी एक्सप्लोजन करके उसको टेस्ट नहीं कर सकते हैं, चाहे जमीन की बात हो, अंडरग्राउंड हो, पानी के अंदर हो, एटमॉस्फेयर में हो या फिर आउटर स्पेस में हो। लेकिन यहां पर आपको एक ट्रीटी देखने को मिलती है जो कि उन्नीस के अंदर मॉस्को में साइन की गई थी और फिर उन्नीस में ही फोर्स में आ गई थी। इस ट्रीटी को लिमिटेड टेस्ट बैंक ट्रीटी या फिर पार्शियल टेस्ट बैंक ट्रीटी भी कहा जाता है। तो हमें कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट बैंक ट्रीटी की जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि उससे पहले हमारे पास एक पार्शियल टेस्ट बैंक ट्रीटी थी। अब ये ट्रीटी क्या करती है? ये ट्रीटी कहती है कि आप एटमॉस्फेयर में यानी कि हवा में बॉम्ब को फोड़कर इस्तेमाल नहीं कर सकते, टेस्ट नहीं कर सकते, आप आउटर स्पेस में नहीं कर सकते और आप अंडर वाटर भी नहीं कर सकते, ठीक है, ठीक है। लेकिन यहां पर ये अंडरग्राउंड जो टेस्ट हैं उनको अलाउ कर देती है, अंडरग्राउंड टेस्ट को अलाउ कर देती है। 1963 के अंदर ये ट्रीटी फोर्स में आती है। और अगर आपको याद होगा दोस्तों, भारत ने जो अपने टेस्ट करे थे, nuclear हथियार जो भारत ने अपने टेस्ट करे थे, चाहे पोखरण की बात हो, कि पोखरण में चाहे पोखरण वन हो चाहे पोखरण टू हो, दो पोख दो बार भारत ने nuclear हथियारों को अपने टेस्ट करा है, ठीक है, एक बार इंदिरा गांधी जी के टाइम पर और एक बार अटल बिहारी वाजपेयी जी के टाइम पे। दोनों ही केसेस में आप देखेंगे कि भारत ने अंडरग्राउंड एक्सप्लोजन करके nuclear हथियारों को टेस्ट किया था। तो ऐसे में अगर बात करें, ये पार्शियल टेस्ट बैंक ट्रिटी जो है ये अंडरग्राउंड हथियारों को बैन नहीं करती है और यही इसके अंदर एक लूप होल है, ठीक है। आपने बहुत जगह तो बैन कर दिया लेकिन अंडरग्राउंड हथियारों को जो टेस्ट है उसको बैन नहीं करा, इसलिए 1996 के अंदर कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट बैंक ट्रिटी की जरूरत पड़ी, लेकिन वो अभी तक फोर्स में नहीं आई है। इस फैक्ट को याद रखेंगे, प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। फोर्स में क्यों नहीं आई है? क्योंकि मेजर जो nuclear पावर है जैसे कि यूएस और बाकी कुछ कंट्रीज वो उस ट्रिटी को साइन नहीं कर रही हैं। चलिए, तो यहां पर हमने इंपॉर्टेंट जानकारी देखी। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले यहां पर कमेंट करके मुझे आंसर बताएंगे कमेंट बॉक्स के अंदर कि यहां पर इनमें से कौन सी ऐसी ट्रिटी है जिसको इंडिया ने साइन किया हुआ है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और हाई क्वालिटी क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और हाई क्वालिटी क्वेश्चन है, पेपर के अंदर कभी भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो यहां पर बताएंगे कि भाई भारत ने इनमें से कौन सी ट्रिटी को साइन किया हुआ है, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ने से पहले इंपॉर्टेंट जानकारी, जैसा कि आप जानते हैं अगर आप 2025 की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी यहाँ पर एक कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स को लॉन्च कर दिया गया है, जो कि सिर्फ पच्चीस हजार रुपये यानी कि चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से सब्जेक्ट्स की तैयारी करवाएगा। अगर बात करें यहाँ पर आपको इंग्लिश मीडियम यानी कि बाइलिंगुअल, इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम तीनों ही प्रकार के बैचेस आपको देखने को मिलते हैं, जो कि आपको बिल्कुल जीरो से फाउंडेशन से तैयारी कराएंगे यूपीएससी की, जिसमें आपको मेंटोरशिप मिलेगी, टेस्ट मटेरियल मिलेगा, टेस्ट सीरीज मिलेगी, सारी चीजें। ऐसे ही 2026 का फाउंडेशन बैच भी लॉन्च हो चुका है। सभी टॉप एजुकेटर्स आपको यहाँ पर जीरो से पढ़ाएंगे, आपको one on one mentorship, test वगैरह, मटेरियल, सारी चीजें मिलेगी दोस्तों। लेकिन कोड लगाना होगा एस एम के लाइव, ठीक है। अगर आप एस एम के लाइव कोड लगाते हैं तो आप इस कोर्स के अंदर एनरोल कर सकते हैं। इसके अलावा 2024 के लिए आप मेंस आंसर राइटिंग भी कर सकते हैं अनअकैडमी के साथ, और यहाँ पर आप अपने आंसर्स को लिखकर अपने आंसर्स को इवैल्यूएट करवा सकते हैं। और आपकी जानकारी में जो भी दोस्त मेंस लिखने वाले हैं या आप में से कोई मेंस लिखने वाला है तो अनअकैडमी के इस प्रोग्राम को आप एनरोल कर सकते हैं। और ऐसे में अगर बात करें यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपके आंसर्स की इवैल्यूएशन होगी, प्रैक्टिक प्रैक्टिस होगी, मटीरियल मिलेगा, बहुत सारी चीज़ें होंगी, क्विक रिविजन नोट्स मिलेंगे। तो इस प्रोग्राम को ज्वाइन करेंगे, कोड लगाएंगे दोस्तों एस एम के लाइव। इसके अलावा यहाँ पर आइकॉनिक जो प्रोग्राम है उसके अंदर कुछ नए फीचर्स ऐड कर दिए गए हैं, क्विक रिवीजन और आंसर इवैल्यूएशन जैसे, इनको भी यहाँ पर एक बार देख लेंगे। इसके अलावा 9 बजे आज यहाँ पर शाम को 6 बजे 9 जून 19 जून को यहाँ पर यूपीएससी की बैठक में भी पार्टिसिपेट करेंगे। इसके अलावा दोस्तों अनअकैडमी यहाँ पर कई प्रकार के ऑप्शनल्स आपके लिए लेकर आया है। ऑलमोस्ट सभी ऑप्शनल आपको अनअकैडमी के साथ कवर करने का मौका मिलता है, जिसके अंदर यहाँ पर आप एनरोल कर सकते हैं। कोड लगाना होगा दोस्तों एस एम के लाइव, ठीक है। चलिए।
तो ये थी पूरी वीडियो और मेरे ख्याल से आपको कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी यहाँ पर जानने को मिली होगी और नई इन्फॉर्मेशन भी मिली होगी। दोस्तों इसी तरह से हर वीडियो के अंदर हमारी कोशिश रहेगी कि प्रीलिम्स फैक्ट के नाम पर हम ऐसी इन्फॉर्मेशन जो कि जनरली आपको नहीं मिलती है, जो कि लेस एक्सेसिबल इन्फॉर्मेशन है, जो कि यूपीएससी पूछ सकता है, तो ऐसे में यहाँ पर बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को भी हम यहाँ पर लेकर आते रहेंगे। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, पढ़ते रहेंगे दोस्तों, अपना ख्याल रखेंगे। जय हिंद दोस्तों।